चलिए आज हम बात करेंगे मनी रेकी के बारे में आप में से सभी अधिकतर लोगों को मालूम अधिकतर ग्लोर रेकी सीखा हुआ है और जो भी हम रेकी में सिंबल्स को यूज करते हैं आप सभी लोगों ने जो हमारी जो स्टार्टिंग गेट चॉपरा सिंबल होता है लेवल वन में प्लस हमारा सहे की प्लस हमारा हुआंच है जैसुने इतीनों सिंबल्स अधिकतर लोगों को यहां पर जिते भी लोग बैठे होंगे मालूम और जिनको नहीं मालूम तब भी जब हम यह क्लास लेंगे तो हम इस सिंबल्स के बारे में बात करेंगे और जो हम आप को एक्टूडमेंट देंगे उसके अदर जो हम लेवल वन के अंदर हम चौकड से आप लोगों को एटून्मेंट देते हैं तो वो हम इसमें भी एटून्मेंट देंगे ताकि जब आप इस को करते हैं इस को करने के बाद अगर आगे इसको एगा प्रोफेशनल इसको यूज करते हैं तो वहाँ पर आपको दिक्कत ना आए किसी और को एटून्मेंट देने में इस पूरे मनी वाले में एक पूरे में ओवराल वन अटून्मेंट है और वहाँ सारे लोग मतलब देखें मनी क्या है मनी एक और जा है और उर्जा क्या है एनर्जी क्या है एनर्जी हमारे पूरे ब्रह्मान में सिर्फ दो ही होती है एक पॉजितिव होती है और एक नेगेटिव होती है जिस तरफ आप अपनी एनर्जी को बहाओगे एनर्जी उसी दिशा में बहती जाएगे अगर आप पॉजितिव तरीके से अपनी एनर्जी को बहाओगे तो एनर्जी आपकी नेगेटिव तरीके से बहाओगे तो एनर्जी आपकी नेगेटिव तरीके से बहाओगे तो यह आपके उपर डिपेंड करता है अगर हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग अमीर होते हैं लेकिन बहुत सारे लोग अमीर नहीं होते हैं गरीब होते हैं ऐसा क्यों होता है कुछ तो हमारे पूर्व जनम के संसकार होते हैं कुछ नहीं होते हैं 100% को हमारे दिवन पर असर करते है जो हमारे पूर्व जनम के संसकार होते हैं लेकिन हम अपने पूर्व जनम के संसकारों के लिए कुछ नहीं कर सकते हैं चोकि आप वो हमारा पास्ट है जिसे हम बदल सकते हैं लेकिन उसके लिए भी हमें बहुत सारी टेक्निक्स को यूज करना पड़ता है एक नॉर्मल तरीक से हम उसको नहीं बदल सकते हैं तो वो हमारी जिन्दगी पर असर करते हैं लेकिन हमें अपने आपको पॉजिटिव रखकर उन चीजों से लड़ना है और अपने जीवन को आगे बढ़ना है यही हमारे जीवन का जो उद्देशिं होना चाहिए वो यही है तबी आप अपने जिन्दगी में तरक्टी कर सकते हैं तबी आप अपने जीवन में आगे बढ़ सकते हैं तो मनी रेकी का हमारा यही सिद्दान्थ है according to law of attraction जो हम भर्मान को देते हैं वो ही भर्मान हमें लोटाता है हम उसको 10 रुपए देंगी तो वो हमें उसको 10 टाइम्स multiply करके हमारे जीवन में हमें वो वापस करता है तो सबसे पहले important चीज जो होती है वो यह है कि आपकी मनी के साथ में feeling कैसी है आप उसको कैसे feel करते हैं आपकी मनी के साथ जो feeling है वो ही बताएगी कि आप अपने जिंदगी में कैसे पैसे को अर्जित कर पाते हैं या फिर नहीं कर पाते हैं या फिर कितना अर्जित करते हैं इसी से पता चलता है कि आप मनी को कितना एट्रैक्ट करते हैं आपने देखा हो कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि बहुत रिच होते हैं और वो बहुत दानपूर करते हैं लोगों को सेवा करते हैं लोगों को भोजन खिलाते हैं उनके लंगर भी चलते हैं बहुत इस त society को positive feeling के साथ देते हैं तो ब्रह्मान भी उनको positive feeling के साथ देता है लेकिन जो विक्ति के पास में पैसा नहीं है उस विक्ति की सोच उस मुकाम तक जा ही नहीं पाती है उसकी सोच बहुत छोटी हो जाती है और जब उसकी सोच बहुत छोटी हो काम करना है अपने उस subconscious mind को train करना है कि हम पैसे को असानी से attract कर सकते हैं और जो चीज हमारे पास है उसको हमें इश्वर को धनेवाद देना है gratitude के हमारे अंदर feeling होनी चाहिए प्लस सेवा भाव की feeling होनी अब जब हम कोई भी काम करते हैं पैसे को लेकर हमारे अंदर बहुत सारी positive feeling भी होते हैं जब हमारे पैसा आता है तो हमें बहुत अच्छा फील होता है हमें बहुत खुशी मिलती है और हमारे पास बहुत सारा positivity हमारे जीवन में आती है और वहीं जब हमें पैसा किसी को देना पड़ता है in fact हम खुद उस चीज़ को यूज कर रहे है suppose करिया आपके घर में बिजली का बिल आगे 10,000 रुपए आपकी जो सोच है बोड नेगेटिव होज़ा आपको लगेगा ओ माई गॉड़ हले कि बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जिनकर लिए 10,000 रुपए कोई माइने नहीं रखता बट 10,000 रुपए एक नॉर्मल फैमिली के लिए माइने रखता है तो हमारी सोच बदल जाएगी हमें लगेगा ओ माई गॉड 10,000 रुपए बिल आ गया हो हो जादा हम उसके लिए नेगेटिव हमारे अंदर फीलिंग आ जाएगी अगर बाइचांस कोई बिमार हो गया आप होस्पिटलाइज हो गये होस्पिटल में आपका 10,000 रुपए का खर्चा आ गया 20,000 रुपए हमकी फीलिंग नेगेटिव हो जाएगी होस्पिटल का मूँ तो खैर कोई देखे ही न लेकिन मैं जस्ट एक आपको बता रहे हूँ कि आपकी फीलिंग महाँ पे नेगेटिव हो जाएगी तो हमें अपनी फीलिंग को पॉजिटिव रखना है अगर हमारी वो फीलिंग पॉजिटिव होगी जब आप उस पैसे को अपना बहार आप एक्चुली वो दस हजार रुपे का अगर आपका बिश्टि का बिल आया है तो आपने उसका सुख भी आप नहीं भोगा है लेकिन जो हम सुख भोगते हैं वो हम नहीं सोचते हैं हम जो पैसा खट करते हैं उसके लिए हमारे मन में नेगैटिव फिलिंग आती है उस नेगैटिव फिलिंग को फॉजिटिव करने के लिए अगर आप अपक्ति इस तरीके से बना लेंगे तो फिर वह उन्हारी जो फिलिंग है वह फॉजिटिव होंगी राइट और नॉट तो हमारी फिलिंग जब पॉजिटिव हो जाएगी राइट ना जब हमारी फिलिंग पॉजिटिव हो जाएंगी तो पैसा भी साकरात्मक रूप से हमारे जीवन में आएगा बर्यमान हमको समझेगा कि हम इस लाइग हैं कि हमारे पास पैसा आए बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके पर भूत पैसा होता है लेकिन व्यूइशा रोते ही रहते हैं हैं उनको बिमारियां भी नहीं होती हैं वो हस्ते खेल से अपनी जिन्दगी जीते और जो लूग दुखी रहते हैं, रोते रहते हैं, करोड़ों लाकों अर्बों कमाने केबाद भी या तो उनका पैसा बिमारी में चला जाता है या तो उनके घरों में इतनी लडाईयां होती हैं बच्चे बटवारा कर लेते हैं उनके जाते ही मकान बेच देते हैं यह नो इस तरीके से चीजे होती हैं तो यह सारी चीजे आपकी सोच पर निर्भर करता है तो इसलिए अगर आप एक रिक्षे में जा रहे हैं, आप रिक्षे वाले को भी पैसे दे रहे हैं, तब भी आपने उस पैसे को अपने हाथ में रखना है, और जो लोग यहाँ पर जिन्नों ने रेकी सीखा हुआ है, वो उसको चौकरा बना के उपर, जो हम आगे सीखेंगे, चौकरे सिं आज भी जा रहे हो, उसके काम को बनाओ, उसको सुख दो, और टेन टाइम्स मल्टिप्लाइ होकर मेरे जीवन में वापस हो, उसको इस इंटेंशन के साथ आपको पैसा देना है, अगर आप मार्केट में कोई कपड़ा खरीदने जा रहे हो, आपको उस इंटेंशन से साथ, आप देखेंगे छोड़े दिनों के बाद वो पैसा आपके पास लॉट के दस दुना आएगा, 101%, कभी भी ऐसा नहीं बोलना हाई हाई हाई, बीस रुपे, इतने जादा पैसे, बहुत लोग बोलते हैं यार, यहीं तक तो जाना है, यार, बीस रुपे क्यों, दस करना है, राइट और लेफ्ट का फरक भी तो होगा, आपने लेफ्ट में रखा तो आप में राइट से करो, और जो लोग, मतलब राइट हैं वो राइट से करें, लेफ्ट पे रखें, ऐसा कुछ नहीं है, यह तो सिर्फ आपके इंटेंशन है, जो भी आप हीलिंग मोडाल के अंदर काम करते हैं, यहां पर सिर्फ और सिर्फ आपकी इंटेंशन चलती हैं, लेफ्ट में करके फिर राइट से उसको क्या करना है, आप पर नाम क्या है, आप प्र एक बार रेज योर हैंड करेंगे, तो मैं आपको देख पाऊंगी, कौन बोल रहे थे, रविंदर गुपता, अच्छा अच्छा, रविंदर जी, हाँ, क्या क्वेशन था, हाँ, आपने रेकी सिखा हूंगा है, नहीं, अच्छा कोई बात ने, अगर आपने रेकी नहीं सिखा, तो आप उसको सिंपल तरीके से उसको ब्लैक्स करिए, आप उस जो लोग यहाँ पर रेकी सूटंस बैटे हैं, वो वहाँ पर चोकर सिंपल को बनाएंगे, और जब हम आगे क्लासिस करेंगे तो हम यह साथे सिंपल सीखेंगे, तो वहाँ पर आपने चोकरई, चोकरई सिंपल जो χोता है, हमारे रेकी के अंदर एक पावर सिंपल होता है, जिसकी अपनी खुद की ही बहुत high energy होगी ही ठीक है तो वो हम उसको energize करना है और फिर हमने उसको जिसको भी देना है उसको उस पैसे को देना है और फिर हमने उससे prayer करनी है कि hundred times ये ten times आप मेरे पास बदल कर आओ, repeat होकर आओ, multiply होकर आओ और आप देखेंगे कि कुछ दिनों के बाद, depend करता है आपकी intention के उपर, आपकी energy के उपर अगर आपकी intention बहुत ज़्यादा positive है, pure है, तो वो पैसा आपके पास एक दो दिन में ही lot के आजाएगा और कभी-कभी वो पैसा आपके पास सोड़े time के बाद भी lot के आ सकता है ठीक है और जिनके पास आएगा ना तो वो मुझे एक बार message करके बता है कि हमने मैं ऐसा किया था और हमारे पास वो पैसा लोटके आया ठीक है अब कैसे हमने अपने जीवन में जो six steps of wealth हमने कैसे अपने जीवन में wealth को attract करना है उसके मैं आपको थैंक यू परवेश कुमार जी थैंक यू उसको हमने कैसे अपने जीवन में attract करना है उसके मैं आपको six step बताती हूँ उसको चाहे तो आप अपने paper copy रखे उसमें लिख ले फर्स step है हमारा definite amount आपने एक अपनी definite amount लिखनी है एक अपनी बुख बनानी है चोटा सा paper लीजिए red color sorry white color के paper पे आपने red pen से अपनी definite amount लिखनी है आपको कितना पैसे चाहेगे उसके बाद उस पैसे को आपने कहीं बेबी या तो आप किसी copy के अंदर रख लीजिए वो sorry उस paper को किसी copy पर रख लीजिए या कहीं भी ऐसी जगर पर रखे जहां आप उसे देख पाए या किसी wall के उपर उसको paste कर लीजिए कहीं बेबी कि आप उसको देख सकते उसके बाद जो आपका second step है second step यह है कि आपने उसके exchange में universe को क्या देना है यह आपकी planning होनी चाहिए उसके exchange में universe को क्या देना है means कि अगर आपने एक specific amount लिखी है कि मुझे one lakh rupees per month earn करने हैं तो मैं उन एक लाख रुपई के लिए क्या करूँगा ऐसा मेरे पास क्या है कि मैं उस एक लाख को अपने जीवन में आपका शिक कर सकता हूँ ऐसा मैं क्या universe को दूँ क्या मैं कितने घंटे में काम करूँ यह आपको अपने planning करनी पड़ेगी सारी चीजों की और जो आप planning करेंगे उस पर आपको अमल भी करना पड़ेगी जादू उन्ही के जीवन पर होते जो जादू पर विश्वास करते हैं ठीक है ऐसे किसी के जीवन पर जादू नहीं होते और विश्वास करने के लिए आपका belief system strong होना चीए और belief system को strong करने के लिए practical आप क्या अपने जीवन में दे रहे हैं वो चीज़े important करते हैं तो ये सारी चीजों को आपको ध्यान में रखना है कि आपको स्पेसिफिक होना चाहिए कि आपको इतनी अमाउंट चाहिए आपको स्पेसिफिक होना चाहिए कि आपने एक्सचेंज में यूनिवर्स को क्या देना है टाइम बाउंड आप उसमें लिखे कि मुझे एक महीना आज के तारीके आज 21 अक्टूबर है तो 21 नवंबर तक मुझे इतना पैसा चाहिए, मुझे इतना पैसा अर्जित करना है टाइम बाउंड दीजिए, उसके उपर अपनी स्टेटेजी पर काम करिए, प्लानिंग करिए, पूरे प्लान के साथ काम करिए, देखे, अगर आप प्लान के साथ काम नहीं करेंगे तो आपका सबकॉंशन माइन आपको नहीं एक्टिव करेगा, आपके सबकॉंशन माइन में वो बाते नहीं जाएंगी, तो आप अपने plan बनाएए, उस पर action नीचे, plan पर अपने target को आपने किस तरीके से achieve करना है, वो आपकी सारी planning होनी चाहिए, उस planning के उपर आपका पूरा का पूरा action होना चाहिए, एक लाग रुपे मैंने आपको बता हैं, हो सकता है, आप एक लाग हो जाए, पत्चीस हजार हो जाए, या तीस हजार हो जाए, या पचास हजार हो जाए, तब उसके लिए planning करें, यह depend आपके अपनी personal situations पर होगा, ठीक है ना, तो यही आपने जो आपका first point था मैंने बताया definite amount लिखे, second point आप universe को उसके बदले में क्या देंगी, क्या exchange करेंग कर रहे हो आप, कैसी काम कर रहे हो, यह सारा जो चारो point आपको बटाएं, जब आप इसको एक simple statement में, जैसे मैं आपको बोला ना, कि आपने एक white paper पे red pen से amount को लिखना है, और उसी paper पे नीचे आपने एक simple statement लिखनी है, कि मुझे एक नाक रुपे per month earn करना है, मैं एक लाक present tense में आपको अपनी statement लिखनी है, कि एक लाक रुपे महीना कमाती हूँ, या कमाता हूँ, present tense में एक छोटी सी statement लिखनी है, और जब आप regular उसको हर रोज, अगर आप उसको देखोगे, रोज उसको पढ़ोगे, 21 times सुबे उट्टे के साथ ही, आपने उस statement को पढ़ना है, र 21 times हम उस statement को पढ़ने का मतलब है, कि हम अपने subconscious mind को दे रहे हैं, क्योंकि हमारा सुबे के वक्त में subconscious mind active होता है, और जब हम रात को सोने के लिए जाते हैं, तब भी वो हमारा active होता है, तब हमने अपने mind को program करना है, आप देखेंगे धीरे धीरे, आज आप अपने mind को program कर र इनको बढ़ाना है, और आप खुद से अपनी जिन्दगी में ये magic देखेंगे कि automatically आपका दिमाग वैसा चलता जा रहा है, और जब आपके subconscious mind में ये चीज़े आने शुरू हो जाएंगी, तब आपका दिमाग ही आपसे वो सारे काम करवाना करवाता जाएगा, ठीक है? क्लियास भो अवन